आज का हमारा पहला टॉपिक है relation between kinetic energy and linear momentum. तो आप लोगों ने काइनेटिक एनर्जी का एक्सप्रेशन भी इससे पहले किया और लीनियर मोमेंटम का एक्सप्रेशन भी किया हुआ है। तो अगर हम कोई बॉडी मान लेते हैं, एज्यूम कर लेते हैं जिसका मास है m और वेलोसिटी है v, तो जो आपका लीनियर मोमेंटम होता है वो किसके बराबर होता है? Mass into velocity. And kinetic energy of the body कितनी रहती है? हाफ एम वी स्क्वायर। तो अगर मैं इस काइनेटिक एनर्जी के एक्सप्रेशन में जो हाफ एम वी स्क्वायर है इसमें m से न्यूमरेटर को भी मल्टीप्लाई करूं और एक m डिनोमिनेटर में ले लूं, तो आपका एक्सप्रेशन बन जाएगा half m square v square upon m. फिर इसको थोड़ा सा और चेंज कर लेते हैं, m को इसके साथ कर लो, वन बाय टू एम हो गया, और इसमें स्क्वायर कॉमन ले लें, एम वी का होल स्क्वायर। फिर आप देखो what is M V, M V किसके बराबर है? ये आपका लीनियर मोमेंटम। तो यहाँ से हमारी काइनेटिक एनर्जी कितनी आ जाएगी? P square by two M. और एक और रिलेशन इससे भी आप निकाल सकते हो, P is equal to, अगर काइनेटिक एनर्जी को मैं सिंपल E लिख दूं तो आपका जो रिलेशन है वो ये भी बन जाता है एक और, P is equal to under the root two M E, जिसमें E किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? काइनेटिक एनर्जी को। तो ये भी एक एक्सप्रेशन है, ये आपको, अ, एमसीक्यू में भी पूछा जाता है और आपके न्यूमेरिकल भी इसके ऊपर आ सकते हैं, तो ये आपने अच्छे से कर लेना है। उसके बाद वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टर्म हमारी एक और थ्योरम हमारे पास आती है, work energy theorem. Work energy theorem बड़ी सिंपल सी थ्योरम है। ये कहती है कि अगर आप किसी ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगा के उसको डिस्प्लेस कर देते हो तो उसके अंदर जो काइनेटिक एनर्जी में चेंज आएगा वो उस वर्क के बराबर आएगा। मतलब work done by a net force in displacing a body is equal to change in kinetic energy of the body. ठीक है, जो चेंज आएगा काइनेटिक एनर्जी में उसके बराबर होगा। प्रूफ लेंगे हम इसका। प्रूफ में क्या करेंगे, हम एक बॉडी कंसीडर करेंगे जो इनिशियली किस वेलोसिटी से मूव कर रही है, यू वेलोसिटी के साथ, और अगर हम उसके ऊपर फोर्स अप्लाई करते हैं जिससे उसके अंदर एक्सेलरेशन आ जाएगी ए, तो इसकी जो वेलोसिटी है वो v हो जाएगी आफ्टर टाइम t। ये हम एज्यूम कर लेते हैं कि आफ्टर टाइम t उसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, v, जब आप क्या कर रहे हो, फोर्स उसके ऊपर अप्लाई कर रहे हो। तो हमें, हमने एक एक्सप्रेशन पढ़ा है v square minus u square is equal to two A S. अब इस एक्सप्रेशन को हम इसमें यूज़ करेंगे, तो अगर मैं दोनों तरफ m से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये बन जाएगा m v square minus m u square is equal to two M A S. ठीक है, अब उसके बाद ये जो 2 था ये मैं लेफ्ट साइड में डिवाइड कर दूं तो दोनों के साथ, अ, वन बाय टू हो जाएगा, one by two M V square minus one by two M U square. यहाँ पे क्या रह जाएगा, M A S. What is M A? Newton second law कहता है एम ए किसके बराबर होता है, फोर्स के बराबर होता है। तो यहाँ पे एफ आ जाएगा एस, फिर ये कहता है कि जो half m v square minus half m u square है वो किसके बराबर हो जाएगा, what is force into displacement, it is work done. तो मैं इसको लिख दूंगा काइनेटिक एनर्जी फाइनल, क्योंकि ये फाइनल वेलोसिटी पे डिपेंड कर रही है, और ये हो जाएगी काइनेटिक एनर्जी इनिशियल, क्योंकि ये इनिशियल वेलोसिटी पे डिपेंड कर रही है। तो ये हो जाएगा डब्ल्यू के बराबर। Kinetic energy final minus kinetic energy initial को हम लिख देते हैं change in kinetic energy. Change ही हुआ ना है कि फाइनल कितनी है और इनिशियली कितनी थी, दोनों का डिफरेंस होगा चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। तो ये आपका एक्सप्रेशन प्रूव हो गया कि वर्क डन किसके बराबर होता है, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर। उसके बाद हम इसके ऊपर एक न्यूमेरिकल करने की कोशिश करेंगे। Find the average frictional force that would stop a car weighing 500 kg in a distance of 25 meter if the initial speed is 72 kilometer per hour. तो इसमें सबसे पहली बात जो आपने समझनी है वो ये है कि आपकी गाड़ी लास्ट में रुक रही है, कार क्या कर रही है, रुक रही है। तो that means last में अगर गाड़ी रुक रही है तो उसकी फाइनल वेलोसिटी कितनी होगी, ज़ीरो होगी। इनिशियल वेलोसिटी आपको दी गई है, डिस्टेंस आपको दिया गया है, मास आपको दिया गया है। तो आपने इसमें क्या निकालना है, एवरेज फ्रिक्शनल फोर्स निकालनी है, ठीक है। तो हम पहले मास ले लेंगे जो दिया है, एस भी आपके पास, ये भी एस आई में है, ये भी एस आई में है, फाइनल वेलोसिटी ज़ीरो है। इनिशियल वेलोसिटी जो है वो किलोमीटर पर आवर में दी गई है, लेकिन आपको पता है वेलोसिटी किलोमीटर पर आवर में एसआई सिस्टम में नहीं होती है, वो आपकी मीटर पर सेकंड में होती है। तो मैंने आपको शॉर्टकट बताया था कि फाइव बाई एटीन कर लो, या आपने टोटल निकालना है तो one thousand by thirty six hundred आपको करना पड़ेगा, ठीक है। ऐसे शॉर्टकट में फाइव बाई एटीन से हम कर लेते हैं, तो ये आ जाता है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। फिर हमने आज ही पढ़ा what is work energy theorem. Work energy theorem क्या कहती है कि W is equal to change in kinetic energy. तो वर्क क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट के बराबर होता है। काइनेटिक एनर्जी होती है half m v square minus half m u square, ठीक है। फिर अगर मैं हाफ एम इससे कांस्टेंट ले लूँ, कॉमन ले लूँ तो अंदर रह जाएगा v square minus u square. तो मैंने हाफ और एम की वैल्यू 500 डाल दी, एफ और डिस्टेंस की वैल्यू 25 डाल दी। यहाँ से एफ हम कैलकुलेट करेंगे, वी आपका 0 का स्क्वायर है, यू आपका 20 का स्क्वायर हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी का स्क्वायर आ रहा है तो माइनस आ जाएगा, आगे लग जाएगा 400, 500 और नीचे 2 है और एक 25 आप लेफ्ट साइड से ले आओगे डिनोमिनेटर में, तो ये आपका जो वैल्यू है वो बन जाएगी माइनस फोर थाउजेंड न्यूटन, ठीक है। तो एवरेज फ्रिक्शनल फोर्स, अब क्योंकि ये तो फोर्स है और आपको पता है फ्रिक्शनल फोर्स कैसी होती है, हमेशा ही अपोजिट नेचर की होती है, तो ये नेगेटिव है तो एवरेज फ्रिक्शनल फोर्स आपकी पॉजिटिव होगी 4000 न्यूटन। तो बस आज के लिए इतना ही काफ़ी है।